नमस्कार। गुजरात राज्य में कल शाम के पाँच बजे से आज शाम के पाँच बजे तक कुल कोविड 2019 के जो पॉजिटिव केसेस आए हैं तीन सौ इकहत्तर, थ्री सेवेंटी वन। इसी समय के अरसे में छः ऐसे लोग हैं कि जिनका दुखद अवसान हुआ है। कोविड का संक्रमण उस उनके मृत्यु का प्राथमिक कारण रहा है। अठारह लोगों की भी दुखद अवसान हुई है, पर इनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी थी और उनको कोविड का संक्रमण भी हुआ है और उनका दुखद अवसान हुआ है। आज इसी समय के अरसे में यानी कि पाँच बजे तक की चौबीस, चौबीस घंटे के अरसे में दो सौ उनहत्तर, टू सिक्सटी नाइन जितने लोगों की डिस्चार्ज हुई है, यानी इन्होंने चिकित्सा ली थी और इलाज के सफल, अ, परिपूर्णता के बाद ये ठीक होके घर वापस गए हैं। टू सिक्सटी नाइन यानी दो सौ उनहत्तर। और इसके साथ गुजरात का जो रिकवरी रेट है बयालीस पॉइंट पाँच ज़ीरो प्रतिशत, forty two point five zero percent होता है। अलग-अलग विस्तारों का भी अगर देखा जाए रिकवरी रेट, सूरत ने बहुत अच्छा किया है, sixty seven point zero seven percent यानी सड़सठ दशांश शून्य सात प्रतिशत। भावनगर में अलबत केसेस की संख्या थोड़ी कम थी, वहाँ भी तिहत्तर पॉइंट छः आठ प्रतिशत रिकवरी रेट रही है। वडोदरा में बासठ पॉइंट छः छः प्रतिशत रही है और राजकोट सड़सठ पॉइंट ज़ीरो सात प्रतिशत। इस तरह से अलग-अलग विस्तार में हम देख रहे हैं कि लोग जल्दी डिस्चार्ज होके वापस घर जा रहे हैं। और इसी तरह से आज तक की जो कुल डिस्चार्ज जितने लोग हुए हैं उनका अगर अंक देखा जाए तो पाँच हज़ार चार सौ अट्ठासी यानी five thousand four eighty eight इतने लोग हैं जो बिल्कुल चिकित्सा कंप्लीट करके वापस घर चले गए हैं। और अभी तक के कुल जो पॉजिटिव दर्दी हैं, पेशेंट्स थे बारह हज़ार नौ सौ दस। और आज की दिन पर जितने हम कहते हैं एक्टिव पेशेंट्स, यानी कि ऐसे हमारे जो मरीज़ हैं जो चिकित्सा ले रहे हैं, इनकी संख्या है छः हज़ार पाँच सौ सत्तानवे, सिक्स थाउजेंड फाइव नाइन्टी सेवन जो स्टेबल हैं, यानी कि रूम एयर पर हैं या सिंपल ऑक्सीजन पर हैं। और बावन ऐसे लोग हैं, फिफ्टी टू ऐसे लोग हैं कि जो क्रिटिकल हैं, वेंटिलेटरी केयर पर हैं। अभी तक के कुल जो हमारे टेस्ट्स हुए हैं एक लाख छियासठ हज़ार एक सौ बावन टेस्ट हुए हैं। और पिछले चौबीस घंटे में आज के शाम के पाँच बजे तक पाँच हज़ार तीन सौ अस्सी टेस्ट्स, आरटीपीसीआर टेस्ट्स हमने किए हैं। आज दो और महत्व की चीज़ें कहना चाहेंगे। खास हमारी एक हेल्थ हेल्पलाइन है और उसको अभी कोविड के महामारी के समय में इसे खास एक फीवर हेल्पलाइन के नाम से भी इसे पहचाना जाता है, 104। अगर आप में से किसी को भी लक्षण है बुखार या फिर जो कोविड के जैसे खांसी, उधरस, सर्दी वगैरह हो और ताप बुखार भी हो, तो आप इस 104 हेल्पलाइन पर अगर बात करेंगे या अगर आपको कोई भी जानकारी लेनी हो तो इन्फॉर्मेशन, सूचना भी मिलेगी। और अगर आपको बुखार है और इसमें आपके डिटेल्स, आपकी, आपके घर का जो एड्रेस है, पता वगैरह आप बताएंगे तो आपके घर तक भी हमारी टीम आके आपका परीक्षण करके जाएगी। इस तरह से एक व्यवस्था हमने की है, तो आप सबसे अनुरोध है कि आप इसका भी लाभ लें। इसके साथ आज खास एक और बात हम कहना चाहते हैं कि हमारे यहाँ जो आयुष का प्रभाग है उसके द्वारा होम्योपैथी की जो एक पूरी एक रीति है, उस पद्धति से हमने आयुष मंत्रालय के गाइडलाइंस के हिसाब से जो होम्योपैथी की पद्धति है उसके माइल्ड सिम्टम्स वाले जो लोग हैं और जो एडमिटेड हैं उनकी सम्मति लेके, उनकी कंसेंट लेके, उनकी, उनके शरीर के बंधारण के अनुसार और उनकी जो कंडीशन है, लक्षण है, सिम्टम्स हैं, उसके अनुसार हम उन्हें मेडिसिन्स देने का एक प्रारंभ भी, भी थोड़े दिनों पहले हमारी टीम ने की है। इसके सबसे अच्छे तजज्ञ और निष्णात जो हैं होम्योपैथी के एक्सपर्ट्स, उन सब की टीम ने ये तय किया है। और इसके तहत आज के दिन जैसे देखा जाए तो सिविल हॉस्पिटल अहमदाबाद में 248 जितने लोग हैं जो ये इस तरह से ट्रीटमेंट ले रहे हैं। एसवीपी में 68, 16 में 50, गांधीनगर में 3, वडोदरा में 15 और सूरत के कोविड हॉस्पिटल में 45 जितने लोग इसका ट्रीटमेंट ले रहे हैं। फिर से आप सबसे अनुरोध करेंगे कि भले लॉकडाउन का समय अब उसको उठाया गया है सिवाय के कंटेनमेंट जोन्स में, और वहाँ आप अपनी रोज़मर्रा की जीवन शुरू कर रहे हैं, लेकिन आप सबसे अनुरोध है कि अपने रोग प्रतिकारक शक्ति को आप बढ़ाए रखें। अगर आपकी रोग प्रतिकारक क्षमता को बढ़ानी हो तो दिन भर बिल्कुल हर घंटे में अगर गर्म पानी आप उसका सेवन करेंगे तो उससे भी आपकी इम्यूनिटी बढ़ सकती है। इसी तरह से रोज़ सवेरे और शाम को नस्य क्रिया भी कर सकते हैं, गाय के घी से या फिर तिल के तेल से या षट बिंदु तेल से भी, जो किसी भी आयुर्वेद दुकान में मिलेगा। इसी तरह से प्राणायाम और सूर्य नमस्कार के भी बहुत उम्दा फ़ायदा है, इससे भी अपनी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ती है। साथ आप हर्बल टी भी ले सकते हैं, इसका रेसिपी भी हमारे वेबसाइट पर है। आप सबसे अनुरोध करते हैं कि जितना हो सके प्रसन्न रहें, हम चीयरफुल रहें और बिल्कुल एक पॉजिटिविटी को लेके चलें।
बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, या कोई अफवाहें हैं, कोई गलत सूचना इन्फॉर्मेशन इधर उधर आ रही हो तो उससे भी बहकाव में आने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर से हम आप सबसे इच्छा करते हैं कि अपनी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाए रखें, खास करके अपने मोबाइल फ़ोन्स में आरोग्य सेतु मोबाइल ऐप आप ज़रूर डाउनलोड करिए। इससे आपकी एक निजी सुरक्षा कवच बनी रहेगी और इससे आप समाज के लिए भी एक सुरक्षा कवच पूरे समुदाय के लिए बना पाएंगे। नमस्कार।